गेहूं की बुआई से कटाई तक गुल्ली डंडे को कंट्रोल करने के लिए हमारे किसान भाइयों को Awkira के बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिले। मगर जब हमारी फसल दो सप्ताह की हो जाती है और हमें Awkira का प्रयोग करना है तो फिर हम Awkira का प्रयोग कैसे करें? इसके लिए सबसे पहले हमारी फसल दो सप्ताह की लगभग चौदह से पंद्रह दिन की होने पर Awkira का प्रयोग करके हमारे किसान भाइयों को बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। तो इसके लिए हमें कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि अगर हमारी गेहूं की फसल चौदह से पंद्रह दिन की हो जाती है तो फिर हम केवल Awkira का प्रयोग कर सकते हैं, मतलब बुआई के दो सप्ताह तक Awkira का प्रयोग किया जा सकता है। मगर Awkira की स्प्रे करने के एक सप्ताह बाद, मतलब 20 से 22 दिन की गेहूं की फसल होने पर हमें पहला पानी देना बहुत जरूरी होता है, जिससे गुल्ली डंडा या मंडूसी का पूरी तरह से सफाया हो सके। और आपने सुना होगा कि Awkira ये एक प्री एमरजेंट हर्बिसाइड है, मगर हमारे किसान भाइयों ने केवल Awkira को, जो ये 60 ग्राम की बोतल आती है जिसमें टेक्निकल आता है पैराक्सोसल्फोन पचासी परसेंट, केवल इसको पोस्ट एमरजेंट में, मतलब गुल्ली डंडे के उगने के बाद इस बार प्रैक्टिकल करके देखा है तो किसान भाइयों को इसका पोस्ट में रिजल्ट बहुत बढ़िया दिखाई दिया है। और अगर हम Awkira का पोस्ट एमरजेंट में प्रयोग कर रहे हैं तो इसके साथ हमें दो लीटर बंकर का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इस बंकर में आता है पेंडामेथिलिन तीस परसेंट, जो कि ये एक प्री एमरजेंट हर्बिसाइड है। मतलब ये जो पेंडामेथिलिन है ये गुल्ली डंडे के उगने से पहले इस्तेमाल किया जाता है या फिर गेहूं की बुआई से जीरो से तीन दिन के अंदर डाली जाती है। और अगर गुल्ली डंडा उग जाता है तो उसको ये पेंडामेथिलिन नहीं मारता है, अकेली जो Awkira ही पोस्ट एमरजेंट में बढ़िया काम करेगी। मगर मार्केट से हमें Awkira प्लस बंकर इन दोनों का कॉम्बिनेशन मिलता है, तो हमें चौदह से पंद्रह दिन की फसल पर केवल Awkira का प्रयोग करना है, पेंडामेथिलिन का प्रयोग नहीं करना है। बाकी आप इस फोटो में देख सकते हो कि पहली सिंचाई करने के बाद Awkira का कितना बढ़िया रिजल्ट आया है। और ये जो हमारे किसान भाइयों ने Awkira को पोस्ट एमरजेंट के रूप में डाला है, मतलब गेहूं की बुआई के चौदह दिन बाद Awkira का प्रयोग किया है और उसके बाद फिर इक्कीस दिन बाद पहला पानी लगाया है, उसके बाद ये इतना बढ़िया रिजल्ट मिला है। मगर गेहूं की फसल में पहला पानी देने के बाद Awkira का प्रयोग नहीं करना है। पहला पानी देने के बाद कौन कौन से बेस्ट प्रैक्टिकल हर्बिसाइड है उनके लिए चैनल पे वीडियो डाला हुआ है, तो आप वो वीडियो भी एक बार जरूर चेक करें। और किसान वीरों, ये एक छोटा सा वीडियो है कि Awkira का प्रयोग हम पोस्ट एमरजेंट हर्बिसाइड के रूप में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद।